आइए बच्चों, अब हम ग्लूकोज की संरचना को समझें। हम सभी को इसका फॉर्मूला पता है C six H twelve O six. इनकी संरचना पे जब हम जाते हैं तो देखते हैं कि विभिन्न प्रकार के बंध बनते हैं। ग्लूकोज में एल्डिहाइड जो है क्रियात्मक समूह के रूप में है। तो इन्हें समझने के लिए संरचना में हम यहाँ तक कैसे पहुँचे हैं, वैज्ञानिकों ने अलग-अलग रासायनिक अभिक्रियाएं की हैं। अभिक्रियाओं में जितने भी रिजल्ट आए हैं उसके बेसिस पे ये अभि संरचना जो है तैयार हुई है। तो समझने की कोशिश करें। चलिए आइए, सबसे पहला काम हमारा होगा कि हम छह कार्बन एक के बाद एक बना लेंगे। ठीक, इनके बाद इनमें अंकन कर देंगे। कार्बन का अंकन हो गया, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठवां कार्बन। ठीक है, इसके बाद हम पहले कार्बन पे एल्डिहाइड जोड़ देंगे सी एच ओ। अब आइए छठवें कार्बन पे। हमें पता है कार्बन की चार संयोजकता होती है, तो छठवें कार्बन पे पहले तो आप दो हाइड्रोजन जोड़ दीजिए और उसके बाद चौथी संयोजकता के लिए इसमें हम OH जोड़ देंगे। अब देख लीजिए बच्चों, आपका पहला और छठवां कार्बन जो है वो संतृप्त हो गया है। अब आइए दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें कार्बन पे। इनकी दो-दो संयोजकता अभी संतुष्ट नहीं हुई है। हम क्या करें, पहले दोनों साइड दो-दो बॉन्ड बना देंगे और यहाँ हमें अब H और OH जोड़ना है, तो आप H और OH जोड़ते जाइए। पर हाँ, तीसरे कार्बन पे हमें ध्यान रखना है। जब कभी हम तीसरे कार्बन पे आते हैं तो तीसरे कार्बन पे OH ग्रुप जो है वो लेफ्ट हैंड साइड आएगा और H ग्रुप क्या होगा, राइट हैंड साइड आ जाएगा। इस प्रकार देखिए ये ग्लूकोज की पूरी संरचना तैयार हो गई है, जिसमें छह कार्बन स्पष्ट है, एल्डिहाइड स्पष्ट है और पांच OH ग्रुप स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ जो पांच OH ग्रुप में है तो ये OH ग्रुप जो है ये विभिन्न अभिक्रियाएं देगा, जिसको हम आगे समझेंगे। इसमें एक प्राइमरी अल्कोहल है और बाकी चार जो हैं वे द्वितीयक अल्कोहल है। जैसे जैसे हम संरचना में आगे बढ़ते जाते हैं, हमने देखा कि ग्लूकोज की सीधी श्रृंखला वाली संरचना कुछ गुणों की व्याख्या नहीं कर पाती।
तो इसके बाद हम एक स्टेप आगे बढ़ें तो हमने देखा कि ग्लूकोज जो है चक्रीय संरचना भी बनाता है। तो चलो आए समझे चक्रीय संरचना कैसे बनेगी। इसे समझने के लिए हम सिंपली एल्डिहाइड और अल्कोहल की अभिक्रिया कराते हैं। आपको अच्छे से पता है कि जब कभी भी हम एल्डिहाइड लेते हैं तो एल्डिहाइड में जो कार्बन उपस्थित है इसमें हल्का सा धनावेश होता है और ऑक्सीजन जो कि द्विबंध के द्वारा कार्बन से जुड़ा हुआ है इस पे हल्का सा ऋण आवेश होता है। आपको क्लियर होगा। दूसरा आइए अल्कोहल पे। जब हम अल्कोहल की बात करते हैं तो अल्कोहल में भी ऑक्सीजन पे देखिए हल्का सा धनावेश होगा। अल्कोहल की बात करें तो अल्कोहल में भी देखें ऑक्सीजन पे ऋण आवेश होता है और हाइड्रोजन पे धन आवेश होता है। क्लियर है? अब हमको अच्छे से पता है कि इन विपरीत आवेश के मध्य में क्या होगा, बॉन्ड बनता है। इसी कॉन्सेप्ट को हम आगे लेकर चलते हैं। जब हम अल्कोहल पे अभिक्रिया करा रहे हैं एल्डिहाइड से, तब अल्कोहल का जो ऋणात्मक हिस्सा है ये एल्डिहाइड के इस कार्बन पे आकर जुड़ जाएगा। जैसे ही ये कार्बन पे आकर जुड़ता है तो यहाँ चार्ज शिफ्ट हो जा रहा है। चार्ज के शिफ्ट होने पर एल्डिहाइड के ऑक्सीजन के ऊपर एक ऋण आवेश आ जाएगा। अब ये जो ऋण आवेश है ये बॉन्ड शिफ्टिंग के कारण उत्पन्न हुआ। हमारे पास बचा है अल्कोहल का H plus, इसका क्या होगा? तो ये जो अल्कोहल का H plus है ये इसी ऑक्सीजन के पास आकर बॉन्ड बना लेगा और जैसे ही H plus आकर बॉन्ड बनाएगा हम इस ऑक्सीजन के पास से आवेश को हटा देंगे। बंध के बन जाने पर आवेश अपने आप हट जाएगा। इसी आधार से हम ग्लूकोज की चक्रीय संरचना को समझेंगे। अब आप देखिए ग्लूकोज में आपके पास एल्डिहाइड भी है और अल्कोहल भी है। तो आइए ग्लूकोज की चक्रीय संरचना को हम समझें। ग्लूकोज में उपस्थित एल्डिहाइड में भी वही आवेश वितरण होगा जो इस अभिक्रिया में हमने देखा। और एक खास बात कि हमारे पास ग्लूकोज में OH जो है वो पाँच है।
यही हमें समझना है कि कौन सा OH, कौन सा अल्कोहल इस अभिक्रिया में भाग लेगा। तो हम देखते हैं कि हमारे पास यहाँ OH ग्रुप अलग-अलग कार्बन पे उपस्थित है। कौन से कार्बन का OH ग्रुप यहाँ अभिक्रिया करेगा? तो पांचवें कार्बन पे जो उपस्थित OH ग्रुप है ये अभिक्रिया करेगा। इस प्रकार पहले कार्बन का एल्डिहाइड और पांचवें कार्बन का अल्कोहल आपस में क्रिया करेंगे। देखिए क्या होगा कि जो पांचवें कार्बन पे उपस्थित OH ग्रुप है इससे H plus बाहर निकल जाएगा, जिससे ऑक्सीजन के ऊपर ऋण आवेश आ रहा है। अपनी सुविधा के लिए इस बंध को हम थोड़ा इस प्रकार बना लेते हैं। अब पहले कार्बन का ऑक्सीजन पे आकर ये बंध बना देगा। अब ये ऑक्सीजन पहले कार्बन के साथ आकर बंध से जुड़ जाएगा। देखिए पहले कार्बन पे पांच बंध हो जाएंगे जो कि पॉसिबल नहीं है। यहाँ, यहाँ बंध टूट जाएगा जिससे ऑक्सीजन के ऊपर ऋण आवेश आएगा। इस ऋण आवेश को सेटिस्फाइड करने के लिए जो पांचवें कार्बन से H plus निकला था वो H plus आकर यहाँ बंध से जुड़ जाएगा। इस प्रकार पहले और पांचवें कार्बन के मध्य अभिक्रिया होगी जिससे ये संरचना सक्रिय हो जाती है। इस प्रकार पहले और पांचवें कार्बन के मध्य अभिक्रिया होगी जिससे ये एक चक्रीय संरचना बना लेते हैं। देखिए इस संरचना को हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं। पहले कार्बन के OH को अगर हम लेफ्ट साइड कर दें और H को राइट हैंड साइड में करते हैं तो संरचना इस प्रकार होगी। बाकी कार्बन पे जैसा हमने H और OH लिखा था वो वैसे ही होगा। अब देखें जब पहले कार्बन पे OH ग्रुप लेफ्ट हैंड साइड में होता है तो इसे हम अल्फा ग्लूकोज कहते हैं। यही हम पहले कार्बन के OH ग्रुप को यदि राइट हैंड साइड में करते हैं तो ये कहलाएगा आपका बीटा ग्लूकोज। तो बच्चों ये थी ग्लूकोज की चक्रीय संरचना जिसे हम एल्डिहाइड और अल्कोहल के मध्य अभिक्रिया के माध्यम से समझ सके।
पायरिनोज संरचना। ग्लूकोज की चक्रीय संरचना को समझने के बाद आइए एक और संरचना को समझें। इस संरचना के बारे में हावर्थ ने हमें बताया था। उन्हीं के सम्मान में इसे हावर्थ संरचना भी कहते हैं या हावर्थ प्रोजेक्शन सूत्र भी कहते हैं। उन्होंने इसे इस प्रकार चक्रीय रूप में बताया, आधार लिया था पायरेन का। पायरेन में भी क्या होता है कि पाँच कार्बन का एक रिंग है और इसमें भी एक ऑक्सीजन उपस्थित होता है। देखिए, इसमें भी पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा कार्बन है और एक ऑक्सीजन है जो एक एक बंध के द्वारा जुड़ा हुआ है। अब इसकी तुलना जब हावर्थ ने चक्रीय संरचना से की तो उन्होंने देखा कि ग्लूकोज की चक्रीय संरचना में भी पाँच कार्बन है और एक ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। देखिए, तो हावर्थ ने इसी चक्रीय संरचना को एक नए अंदाज में लिखा। आइए समझें। चक्रीय संरचना बनाने के लिए हम इसका स्केलेटन बना लेते हैं। पहले आप एक ऑक्सीजन बनाइए और दोनों तरफ एक एक बंध बना लेंगे। इसके बाद पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा कार्बन बना लेते हैं। इससे हमें एक स्केलेटन मिल जाता है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम बंध बना लेंगे। आइए हम क्या करेंगे, प्रत्येक कार्बन पे दो दो बंध इस प्रकार बना लेते हैं। इसमें H और OH, इसमें H और OH आप जोड़ते जाएंगे। ग्लूकोज की चक्रीय संरचना में जितने H और OH अगर राइट हैंड साइड में हैं तो वो इस संरचना में नीचे आ जाएंगे। चलिए पहले कार्बन में इसे बनाकर देखें। पहले कार्बन के OH को देखें, ये राइट हैंड साइड में है। हावर्थ की संरचना में ये कहाँ चला जाएगा, ये नीचे चला जाएगा और H जो कि लेफ्ट हैंड साइड में है ये ऊपर चला जाता है। अब आते हैं दूसरे कार्बन पे। दूसरे कार्बन पे राइट हैंड साइड पे OH है और लेफ्ट हैंड साइड पे H है, तो OH जो है वो नीचे आ जाएगा और H ऊपर चला जाएगा। तीसरे कार्बन पे आइए। तीसरे कार्बन पे राइट हैंड साइड में H है जो कि नीचे आ जाएगा और लेफ्ट हैंड साइड में OH है जो कहाँ चला जाएगा, ऊपर। इसी प्रकार चौथे कार्बन को हम बनाते हैं। चौथे कार्बन में राइट हैंड साइड में OH है जो कि नीचे आ जाएगा और लेफ्ट हैंड साइड का जो H है वो इस रिंग में ऊपर आ जाता है।
लास्ट कार्बन, लास्ट कार्बन में नीचे साइड में देखिए CH2OH जुड़ा हुआ है। ये CH2OH रिंग में बाहर आ जाएगा, ऊपर की तरफ आ जाएगा। इस प्रकार यह संरचना हमारी तैयार होती है, जिसका आधार था पायरेन। इसे हम हावर्थ प्रोजेक्शन सूत्र या पायरिनोज संरचना भी कहते हैं। आइए अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज की चक्रीय संरचना को इसी हावर्थ प्रोजेक्शन सूत्र पर लागू करें। देखिए, अल्फा डी ग्लूकोज की चक्रीय संरचना अब अल्फा डी ग्लूकोपायरिनोज कहलाएगी। इसी प्रकार बीटा डी ग्लूकोज की चक्रीय संरचना बीटा डी ग्लूकोपायरिनोज कहलाती है। तो ये हमने तीन तरीके से समझा कि ग्लूकोज की किस-किस प्रकार की संरचनाएं हो सकती हैं। ग्लूकोज के बाद हम दूसरे मोनोसेकेराइड्स को समझें। फ्रक्टोज, जिसे हम फल शर्करा भी कहते हैं, इसका सामान्य सूत्र C six H twelve O six है। इसमें क्रियात्मक समूह के रूप में कीटोन उपस्थित होता है। इसे पॉलीहाइड्रोक्सी कीटो भी कह सकते हैं। ग्लूकोज के समान ही इसमें छह कार्बन उपस्थित होते हैं। अब आइए इसकी संरचना पे। संरचना को देखते हैं तो हमने देखा कि ग्लूकोज में हमने एल्डिहाइड देखा था, यहाँ पे कीटोन उपस्थित होता है। अब फर्क ये है कि एल्डिहाइड किसी भी चैन के स्टार्ट में आता है, जैसा हमने ग्लूकोज में देखा था, परंतु कीटोन पे अगर आप देखें तो ये होता है आर सी ओ आर, इसलिए इसे हम किसी भी चैन के मध्य में लेंगे। तो जब हम फिशर प्रोजेक्शन बनाएंगे फ्रक्टोज का, तो हमारा जो क्रियात्मक समूह है वो दूसरे कार्बन पे आएगा। आइए समझें। पहले हम छह कार्बन पूरे बना लेंगे। दूसरे कार्बन पे आपको क्या करना है, कीटोन ग्रुप लगा देना है। अब आपको क्या करना है, पहले और छठे कार्बन पर CH2OH लिख लेना है। हमारे पास अब बचते हैं तीसरा, चौथा और पांचवा कार्बन। इस पे हम H और OH जोड़ देते हैं। देखिए इस प्रकार।
पर एक चीज आपको ध्यान रखना है कि तीसरे कार्बन पर OH लेफ्ट हैंड साइड में आप लिखेंगे। इस प्रकार हमने देखा कि ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों के सूत्र समान हैं, पर क्रियात्मक समूह में अंतर होता है, जो कि इस संरचना में और पिछली जो हमने ग्लूकोज की संरचना समझी थी उसमें आप समझ गए। चलिए आइए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। ग्लूकोज की चक्रीय संरचना के बाद हम फ्रक्टोज की भी चक्रीय संरचना पे थोड़ी चर्चा कर लें। तो जब हम फ्रक्टोज की चक्रीय संरचना बनाते हैं तो यहाँ हम वापस फिशर प्रोजेक्शन पे आएंगे। यहाँ दूसरे कार्बन और पांचवें कार्बन के मध्य बंध बनेगा। कारण हमने पहले ही जान लिया था कि हमारा क्रियात्मक समूह कहाँ है, दूसरे कार्बन पे है। तो जैसे हमने ग्लूकोज में सीखा था वैसे ही फ्रक्टोज में बंध का निर्माण होगा। इसको समझने के लिए हम वही अभिक्रिया लेंगे जहां हमने एल्डिहाइड और अल्कोहल के मध्य अभिक्रिया कराई थी। इस बार हम कीटोन और अल्कोहल के मध्य अभिक्रिया कराएंगे। अभिक्रिया कराने से हमने देख लिया था किस प्रकार पहला और पांचवा कार्बन ग्लूकोज के केस में जुड़ गया था, पर यहाँ फ्रक्टोज के केस में दूसरा और पांचवा कार्बन जुड़ जाएगा और हमें इसकी चक्रीय संरचना मिल जाती है। जैसे हमने ग्लूकोज में देखा था कि वहाँ अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज बनता है, वैसे ही फ्रक्टोज में भी अल्फा डी फ्रक्टोज और बीटा डी फ्रक्टोज बनता है। आइए देखें, यदि OH group left hand side है तो इसे बीटा डी फ्रक्टोज कहते हैं और यदि ये राइट हैंड साइड में है तो इसे अल्फा डी फ्रक्टोज कहते हैं। तीसरी संरचना जिसके बारे में हमें और समझना है वो है हावर्थ की संरचना। हमने ग्लूकोज में देखा था हावर्थ ने संरचना दी थी, उसी प्रकार फ्रक्टोज के लिए भी हावर्थ ने एक संरचना दी जो कि फ्यूरेन से प्रभावित होकर है। पहले फ्यूरेन को समझें। फ्यूरेन एक चक्रीय यौगिक है जिसमें पांच सदस्य उपस्थित हैं। पांच सदस्य में से एक ऑक्सीजन है और चार कार्बन है। इस प्रकार जब हमने फ्रक्टोज की चक्रीय संरचना देखी तो इसमें स्पष्ट दिख रहा है कि इसके चक्र में केवल चार कार्बन भाग ले रहे हैं, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। तो फ्रक्टोज की चक्रीय संरचना और फ्यूरेन की संरचना को आपस में संबंधित करके हावर्ड ने एक नई संरचना बनाई, जिसमें कार्बन की संख्या देखिए रिंग में चार है और ऑक्सीजन दोनों साइड एक एक बंध से जुड़ा हुआ है, जिससे इस प्रकार की संरचना बनी। इस संरचना में भी चार सदस्य रिंग के अंदर हैं और दो सदस्य रिंग के बाहर हैं। हमने ये संरचना ग्लूकोज में सीखी थी, उसी प्रकार फ्रक्टोज में संरचना होगी। अंतर ये है कि फ्रक्टोज में कार्बन की जो संख्या है रिंग में उपस्थित वो चार होती है, जिसकी चर्चा हमने अभी की थी। तो यदि आपका फिशर प्रोजेक्शन में कोई ग्रुप राइट हैंड साइड में है तो वो इसमें नीचे आ जाता है और लेफ्ट हैंड साइड वाला ग्रुप कहाँ आएगा, ऊपर आ जाता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि हावर्थ ने फ्रक्टोज के लिए भी ये संरचना बनाई है। ग्लूकोज के समान ही ये अल्फा डी फ्रक्टोज और बीटा डी फ्रक्टोज के रूप में पाए जाते हैं। हावर्थ ने इन संरचनाओं को फिर से बनाया, इनका नाम दिया गया अल्फा डी फ्रक्टोफ्यूरेनोज। फ्रक्टोज से हमने फ्रक्टो लिया और फ्यूरेन संरचना से प्रभावित है, इसलिए ये हो गया फ्यूरेनोज। इसी प्रकार बीटा डी फ्रक्टोफ्यूरेनोज। डाइसैकेराइड्स, जैसे कि नाम से ही क्लियर है, डाई यानी दो। जब दो मोनोसैकेराइड यूनिट आपस में मिलते हैं तो ये डाइसैकेराइड्स कहलाते हैं। आइए समझें, इनके कई उदाहरण हैं, सुक्रोज, लैक्टोज, माल्टोज। जब ये मोनोसैकेराइड यूनिट आपस में मिलते हैं तो जल का एक अणु बाहर निकलता है, जिससे ये यूनिट आपस में जुड़ती जाएंगी। इसका मतलब है कि मोनोसैकेराइड के संघनन से डाइसैकेराइड बनते हैं। आइए समझें, सुक्रोज में ग्लूकोज और फ्रक्टोज दो मोनोसैकेराइड आपस में बंध द्वारा जुड़ते हैं और जल का एक अणु बाहर निकलता है।
जब दो मोनोसेक्राइड यूनिट आपस में जुड़ते हैं, वहाँ बंध का निर्माण होगा। उस बंध को हम ग्लाइकोसाइड बंध कहते हैं। इसी बंध के द्वारा ये दोनों मोनोसेक्राइड यूनिट आपस में जुड़ जाती हैं। खास बात, यह बंध कोवलेंट बॉन्ड होता है। इसी प्रकार लैक्टोज में गैलेक्टोज और ग्लूकोज की मोनोसेक्राइड यूनिट आपस में जुड़ जाती हैं और एक जल का अणु बाहर निकलता है। एक और उदाहरण देखें, माल्टोज। माल्टोज में ग्लूकोज के दो अणु आपस में जुड़ते हैं, जिससे जल का एक अणु बाहर निकल रहा है और माल्टोज डाइसैकेराइड का निर्माण होता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि मोनोसेक्राइड की जब दो यूनिट आपस में मिलती हैं तो इन्हें हम डाइसैकेराइड्स कहते हैं। आइए पॉलीसेकेराइड को समझें। पॉली अर्थात बहुत सारे। जब मोनोसेक्राइड के बहुत यूनिट आपस में जुड़ती जाती हैं तो ये कहलाएंगी पॉलीसेकेराइड्स। इनके उदाहरण हैं स्टार्च, सेल्यूलोज, ग्लाइकोजन। खास बात ये कि ये मीठे नहीं होते, ये स्वीटलेस हैं, ये जल में अविलेय होते हैं। जबकि हमने देखा है कि ये मोनोसेक्राइड यूनिट से मिलकर बने हैं और मोनोसेक्राइड जल में घुलनशील होते हैं, पर पॉलीसेकेराइड जल में अघुलनशील है। क्यों? जैसे जैसे मोनोसेक्राइड यूनिट आपस में जुड़ती जाती हैं, उनसे जल का अणु बाहर निकलता है, साथ ही OH समूह निकल रहा है, इससे ये नॉन पोलर हो जाते हैं और नॉन पोलर होने के कारण ये जल में अघुलनशील होते हैं। ये मुख्य रूप से सेल में स्टोरेज का और संरचनात्मक इकाई का कार्य करते हैं। आइए देखें, स्टार्च जो कि प्लांट में स्टोरेज का काम कर रहे हैं। जितने भी प्लांट होते हैं उनमें पॉलीसेकेराइड स्टोरेज का फॉर्म स्टार्च होता है। इसी प्रकार जंतुओं में ग्लाइकोजन जो है स्टोरेज होता है, यह भी एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड्स है। इन्हें हम संचित कार्बोहाइड्रेट अणु भी कहते हैं। सेल्यूलोज जो कि पौधों की संरचनात्मक कार्बोहाइड्रेट यूनिट है। काइटिन यह ऑर्थोपोडा की संरचनात्मक इकाई है।
आइए समझें इपीमर और एनोमर को। अब देखें, अगर हम एल्डोज ले रहे हैं, हेक्सो एल्डोज ले लें, इसमें जो दूसरे नंबर का कार्बन है इसका OH अगर अलग-अलग दो संरचनाएं दिखाता है तो ये दोनों संरचनाएं जो एक दूसरे के समावयवी हैं ये कहलाएंगे इपीमर। और यही हम बात करें एल्डोज की, लेकिन जब वो हिमी एसिटल संरचना बना रहा है उस समय आइए देखें, हिमी एसिटल संरचना में जो पहले कार्बन पे OH ग्रुप है ये दो प्रकार के समावयवी, अ, बनाता है। इन समावयवी को हम एनोमर कहते हैं।